नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स पार्ट फर्स्ट आलजेब्रा उसमें चाप्टर नूबर टू रियल नंबर्स प्रैक्टिस से 2.1 के पहले हम कुछ बेसिक पॉइंट लेने वाले हैं यहाँ पे तो डेसिमल रिप्रेजेंटिशन प्रैस्ट नंबर्स यह पॉइंट है अब यह पॉइंट लेने से पहले आप से भी कॉन रोद करता हूं कि चैनल को आप सब्सक्राइब करें शेर करें अपने दोस्तों में और लाइक करें और बिल आइकॉन जो हैं वो प्रेस करें देखिए डेसिमल रिप्रेजेंटिशन शेर्म प्र करें जो होता है देट करने के लिए 3 को 5 से टेबल में 3 नहीं है मतलो स्मालर है 5 से तो 0 लेकर पॉइंट देना है यहाँ पे 0 5, 6, 30, subtract करो यहाँ पर 0 remainder आएगा अब जब 0 remainder आगया तो यहाँ पर division stop हुआ अब यहाँ पर division जो है वो stop हुआ है answer 0.6 हमें मिला है अब 7 को अगर हम 3 से divide करें तो 3, 2, 6 subtraction होने के बाद यहाँ पर 1 आएगा, फिर decimal point लेकर यहाँ पर 0 लेना है 3, 3, 9 subtraction करो तो यहाँ पर remainder 1 आजाएगा यहाँ पर भी वन आया था यहाँ पर भी 1 अब हम subtraction करने के बाद 1 0 यहाँ पर ले सकते हैं तो 3, 3, 0, 9 फिर से यहाँ पर 9 आजाएगा और यहाँ पर 1 आजाएगा फिर 0 लो तो फिर और remainder 1 आजाएगा तो इसका मतलब यह division जो है वो अभी stop नहीं होने वाला और remainder हमें 0 नहीं मिलने वाला है तो इसका जो answer हमें लिखना है यह होगा 2.333 अप टो इंफिनिटी तक तो इसे हमें लिखना है 2.3 बार तो जितने भी digit रिपेट हो रहे हैं उनके उपर जो हैं वो हमें बार लगाना है तो इसका मतलब है कि 3.333 अप टो इंफिनिटी तके repeat हो रहा है अब देखिए हमने जब division किया है यहाँ पे 2 type का हमें division मिला है answer मिला है division stop हो आए यहाँ पे division stop नहीं हो आए और division stop नहीं हो आए और जो digit हैं वो repeating वैसे ही आ रहे हैं जैसे पहले आये हैं 3.333 वही number repeat हो रहा है तो यहाँ पे जब division stop होता है उसे हम terminating decimal कहेंगे terminating इसका मतलब है कि जो division stop होगा तब हमें terminating decimal मिलेगा अब non-terminating जब नहीं होता stop तो उसे हम कहेंगे non-terminating decimals non-terminating अब non-terminating है लेकिन जो number है वो बार-बार वही मिल रहे हैं तो उसको हम कहेंगे recurring recurring इसका मतलब एक ही गटना जो है वो बार-बार गटित होना इसका मतलब recur उसे कहता है तो recurring वही number बार-बार repeating हो रहा है recurring कही है यहाँ पे या फिर उसे repeating कही है दोनों भी यहाँ पे सही है तो non-terminating repeating और recurring तो यह दो type के जो हैं वो decimal form होते हैं तो pyq form दिया है तो हम उसे decimal form में convert कर सकते हैं और एक shortcut trick है कि pyq form में rational number दिया है तो उसे हमें terminating decimal है या non-terminating recurring decimal है यह हम directly find कर सकते हैं तो हमें क्या करना है denominator के prime factor find करना है तो यहाँ पे 5 है prime है और यहाँ पे 3 prime है तो जो prime factors हैं वो 2 या 5 या दोनो इतने ही अगर factor आ रहे हैं उन prime factors में तो वो terminating decimal कहलाता है अगर 2 और 5 चोड़कर कोई भी एक number जो कि 2 और 5 चोड़कर 2 या 5 आ सकता है लेकिन उन्हें छोड़कर अगर 3 7 suppose 11 ऐसे कोई भी number आ जाए 2 5 चोड़कर prime factors में तो उसका जो decimal representation होता है नॉन टर्मेटिंग रिकरिंग या repeating decimal होता है उसके लिए हम यहाँ पे example लेंगे समझने के लिए कि suppose 3 by 17 अगर दिया गा है तो 17 में factor नहीं है तो 17 फेक्टर है तो इसका जो decimal representation होगा non-terminating recurring decimal टाइप होगा अब इस समझो हमने यहाँ पे 3 divided by 250 लिया है तो 250 के prime factors find करो तो उसे हम 2 से डिएड करेंगे तो 125 फिर हमें 5 से डिएड करना बोड़ेगा 55 और फिर 55 आएगा तो सभी 2 और 5 हैं तो इसका जो है decimal representation terminating decimal form में आने वाला है तो इसका मतलब stop होगा 2 और 5 हैं तो stop होगा अगर 25 नहीं है कोई आ रहा है तो stop नहीं होगा ओगा non-terminating decimal non-terminating recurring होगा next जो point है वो है to express the recurring decimal in the form P by Q तो recurring decimal जो है suppose 0 point हमने यह पे लिया 5 5 5 up to infinity तो यह होगा 0.5 बार यह recurring decimal number है अगर इसको हमें P by Q form में represent करना है तो इसके लिए एक shortcut trick है कि decimal point के आगे जितने भी digit है repeat हो रहे हैं वो count करना है जितने digit repeat हो रहे हैं तो यहां पे decimal point नहीं है ऐसा consider करो अगर 0 point दिया है तो 5 को हमें जितने digit repeat हो रहे है उतने 9 लेकर हमें denominator में divide करना है तो 5 by 9 अगर suppose ऐसा number है 0.372 bar तो हमें इसे लिखना है 0 point point चोड़ दो 372 divide by 999 3 times तो 372 upon 999 इसका अंसर 372 bar आएगा अगर suppose ऐसा number दिया गया है कि 2.35 बार तो 2.35 टू इंटिजर है तो हमें यहां पे टू इंटिजर लेना है 35 निमेरेटर में लेना है टू डिजिट है तो 2 99 99 यहां पे लिखना है टू इंटिजर 35 divide by 99 इसका अंसर आएगा यह हुआ direct लेकिन exam में 9th class में इसे नहीं लिखना है state board के लिए अगर suppose एक number दिया गया है कि 0.5 बार उसे हमें express करना है pyq form में तो देखिए क्या steps है 0.5 बार को हमें लिखना है suppose x is equal to 0.5 बार तो 0.5 बार x की value है तो हमें 0.555 infinity तक लिखना है तो जितने digit repeat हो रहे हैं उतने 1 के आगे हमें 0 लेना है multiply by 10 to both sides तो दोनों side को हमें 10 से multiply करना है अगर यहाँ पर 2 digit repeat हो रहे हैं 0.353535 suppose तो हमें 100 से दोनों side को multiply करना है तो हमें 10 से अभी multiply करना है तो यहाँ पर 10x is equal to decimal point एक डिजिट आगे जाएगा तो यहाँ पर 5.55 5 infinity तक यह आएगा अभी यह equation number 1 और यह equation number 2 suppose तो equation 2 से 1 को subtract करना है तो यहाँ पर हम लिखेंगे subtract equation 1 from equation 2 1 को 2 से subtract करना है left side से left side को subtract करो 10x minus 1x तो जिससे subtract करना है उनका sign change होगा 10x minus 1x यहाँ पर 9x आएगा और 5 point अभी यह subtraction कैसे होगा देखो 5.55 5 up to infinity और यह 0 point 0 point point के निचे point 5 5 5 up to infinity तो यहाँ जितने 5 आने वाल है निचे भी यहाँ पर भी उतने 5 जाने वाल है तो यह सभी cancel होकर यहाँ पर right hand side में decimal point के 0 मिलेगा left side में 5 minus 0 यह मिलेगा 5 तो हमें यहाँ पर लिखना है 5.05 तो दोनों में multiplication है तो x के value आएगी 5 divided by 9 तो answer मिलेगा x is equal to 5 by 9 practice set 2.1 question number 1 है classify the decimal form of the given rational numbers into terminating and non-terminating recurring type अब हम पहले इन सभी को directly solve करते है तो denominator देखे 5 है 5 prime number है 5 के मतलब और factor नहीं होंगे 5 ही होगा तो यह जो है decimal representation हमने पहले लिया है 2 या 5 अगर prime factor है तो division stop होगा तो यह होगा terminating terminating type है अब देखे 11 2 और 5 चोड़कर 11 prime number है दूसरा तो यह stop नहीं होने होला तो यह होगा non-terminating recurring type होगा non-terminating उसके साथ recurring भी हमें लेना है 29 बे 16 अब 16 के अगर हम factors fine करते हैं तो 2 8 जा 16 2 से divide करो फिर यहां पे 4 आएगा फिर 2 से divide करो फिर 2 2 जा फिर 2 1 जा तो 2 2 2 2 4 times 2 हैं तो यह भी division stop होने वाला है तो stop होने वाला है तो यह भी जो है जो decimal factor है sorry prime factors है 2 से divide 5 से divide होगा तो 25 होगा फिर 5 से divide करो 5 5 तो 5 5 5 3 times 5 हैं तो यह भी जो है वो terminating division stop होने वाला है अब 6 6 को हमें prime factor find करना है तो 2 3 जा 3 जा 2 और 3 देकि 3 आ गया तो 2 चोड़कर दूसरा कोई भी अगर prime factor आ जा है नहीं होने वाला नहीं होता stop तो यह होगा non terminating recurring type तो 11 by 6 का जो decimal representation होगा वो non terminating recurring type होगा अब जो है वो divide करके हमें सभी question स्वाल करना है तो 5 से हम easily divide कर सकते हैं 11 से divide करो 16 से भी divide होगा 125 से जो division है वो हम यहाँ पर स्वाल करेंगे कि suppose 17 कौम 125 से divide करें तो कैसे करना है तो 12 से पहले 125 से 17 को नहीं होता तो यहाँ पर 0 लेकर हमें point लेना है और यहाँ पर 0 देना है तो 12 से 17 को पहले divide करो कितने से divide होता है 12 वंजा 12 12 वंजा 24 ज़्यादा होता है तो 12 वंजा 12 125 1 into 125 125 वंजा 125 subtraction करो तो यहाँ पर 10 minus 5 यहाँ पर 5 रहेगा 6 minus 2 4 अब जब subtraction हो चुका है तो हम decimal point दे चुके हैं तो यहाँ पर 1 0 हम ले सकते हैं फिर 12 से 45 को divide करना है तो 12 से 45 को divide करो तो यह जो division होगा 12 त्रीजा 36 तो 3 से divide होगा 3 त्रीजा 15 बारो 1 3 त्रीजा 6 प्लस 1 7 3 वन्जा 3 अब subtraction करो तो 450 minus 3 75 यहाँ का एक बारो यहाँ से 10 minus 5 5 यहाँ पर रहेगा 4 14 minus 7 7 यहाँ पर 0 3 minus 3 0 750 रहेगा अब 750 को हमे 125 से divide करना है क्योंकि एक 0 हम ले सकते हैं तो 12 से 75 को divide करो 12 से 75 को 12 6 जा 72 12 7 जा 84 जादा होगा तो 7 से divide हो सकता है तो 125 को हमें 6 से multiply करना है तो 6 से multiply करो देखिए क्या आता है 65 से 30 जादा है बोरो 3 6 2 से 12 जादा है 15 जादा है 6 जादा है तो सब्टाट करो तो यहाँ पर 0 आएगा तो 0.136 decimal यहाँ पर remainder 0 तो जो decimal part है वो stop हो गया division stop हो गया 0.136 और यह इसका decimal point representation जो है वो terminating decimal form आ गया तो ऐसे हमें जो हैं यह question solve करना है तो 2 को इला हम से divide करो non-ternating आएगा तो यह आप easily कर सकते हैं तो next जो question है वो हम next video महीं लेंगे प्रैक्टिसे 2.1 के लिए तब तके लिए तन्यवाद